राम राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Raj pharmacy में। दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करेंगे nor metrgyl plus tablet के बारे में। यह एक एंटीबायोटिक दवा है तो इसे अनेक प्रकार की समस्या में यूज कर सकते हैं। तो आज हम जानेंगे इसे आप किन किन प्रॉब्लम में यूज कर सकते हैं, इसके कंटेंट के बारे में, इसके सावधानियों के बारे में, इसके डोज के बारे में और सबसे जरूरी बात इस दवा के लेकर साइड इफेक्ट के बारे में पूरी तरह से जानेंगे। और वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इस दवा की पूरी जानकारी आपको मिल सके। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि दोस्तों हमारी दवा की नई नई वीडियो रोजाना आती है तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। बात करें इस nor metrgyl plus tablet के बारे में, इसके कंटेंट के बारे में, तो इसमें जो दो एंटीबायोटिक दवाओं से मिलाकर इसे तैयार किया गया है। पहला है ofloxacin और दूसरा है ornidazole. ofloxacin इसमें जो है पाँच सौ एम जी और ornidazole जो है दो सौ एम जी को मिलाकर बहुत ही अच्छे से तैयार किया गया है। अब इसकी यूज को देख लेते हैं। तो इस दवा का यूज जो है अनेक प्रकार की प्रॉब्लम में इस्तेमाल किया जाता है। इसका मुख्य यूज जो है दोस्तों, अगर आपको दस्त हो रहा है, पेचिस पड़ रहा है, खूनी आँव हो रहा है, जिसे मल के साथ ब्लड निकल रहा है, तो उन सब समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर सबसे पहले इसी को, इस दवा को ही लेने की सलाह देते हैं। क्योंकि जब आप कोई अन्य एंटीबायोटिक दवा खाते हैं और आपके पेट को आराम नहीं मिल रहा है, दस्त होता ही जा रहा है, आराम नहीं मिल रहा है, तो डॉक्टर जो इस डबल एंटीबायोटिक मेडिसिन को यूज करने की सलाह देते हैं। और इसका उपयोग जो है बैक्टीरिया और परजीवी संक्रमण को भी ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। अगर आपके दांतों में इन्फेक्शन हो गया या फिर यूटीआई इन्फेक्शन हो गया, फेफड़ों में कोई इन्फेक्शन हो गया है, तो उस सब समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर इसे यूज करने की सलाह देते हैं। या फिर अगर आपकी स्किन पर इन्फेक्शन हो जाता है, कान के बाहर इन्फेक्शन हो जाता है, तो उन सब समस्या में भी इसका यूज किया जाता है। इसका बहुत ही अच्छा और जल्दी रिजल्ट देखने को मिलता है। डॉक्टर इस दवा को और भी समस्या में यूज करने की सलाह देते हैं। अब इसकी मार्केट प्राइस को देखेंगे तो यह जो है अस्सी रुपये की किसी भी मेडिकल शॉप पर आसानी से मिल जाएगी। यह जो है दस tablet वाली एक स्ट्रिप आती है और इसे जो है JB chemical and pharmaceutical limited company द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। और दोस्तों, आप दवा लेने से पहले एक बार एक्सपायरी जरूर चेक करें। आइए बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में। तो इस दवा को यूज करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें। वैसे नॉर्मली इसकी डोज की बात करेंगे तो आप इसे जो है सुबह शाम दोनों टाइम खा सकते हैं, भोजन करने के बाद या फिर नाश्ता करने के बाद। लेकिन आप इस दवा को यूज करने से पहले एक बार इसकी सावधानियों को जरूर देख लें, क्योंकि इस दवा को अगर किसी व्यक्ति के लीवर या फिर किडनी में कोई गंभीर समस्या है तो वह व्यक्ति इस tablet का सेवन ना करें, या फिर किसी गर्भवती महिला या फिर स्तनपान कराई महिला को आप इसका tablet का सेवन करवाना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह पर ही करवाएं। और हाँ, सबसे ज़रूरी बात, इस दवा को यूज के बाद या फिर यूज करने से पहले आप अल्कोहल का सेवन बिल्कुल ना करें। और अगर आप पहले से कोई एंटीबायोटिक दवा खा रहे हैं तो उस दवा की जानकारी अपने डॉक्टर को देकर इस दवा का सेवन करें, अन्यथा ना करें। एक नज़र इसकी साइड इफेक्ट देख लेते हैं। तो ऐसे इसका कुछ खास साइड इफेक्ट नहीं होता है, फिर भी अगर कुछ लोगों में मिथली या फिर उल्टी जैसा लगना या फिर सिर दर्द हो, चक्कर आना, भूख ना लगना, पेट में दर्द होना, कब्ज की समस्या, इनमें से अगर आपको कोई भी दिक्कतें दिखती है तो आप जो है इस tablet का सेवन करना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह लें। और हाँ दोस्तों, अगर आपको इसके कंटेंट से एलर्जी है तब पर भी आप इस tablet का सेवन ना करें, नहीं तो आपको कुछ एलर्जी देखने को मिल सकता है, जैसे चकत्ते स्किन पर हो जाए या फिर स्किन पर खुजली हो जाए, चेहरे पर सूजन आ जाना, सांस फूलना, यह सब एलर्जी देखने को आपको मिल सकती है। तो आप जो है घबराएं नहीं, बल्कि इस tablet का सेवन करना बंद कर दें, ये सब दिक्कतें भी धीरे धीरे बंद हो जाएंगी और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। I hope आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो या फिर हमारी वीडियो थोड़ी बहुत जानकारी मिली हो तो आप जो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें दोस्तों, और जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। अगर दोस्तों आपको इस दवा को लेकर कोई डाउट रहेगा या फिर किसी अन्य दवा की जानकारी चाहिए तो आप उस दवा का नाम कमेंट कर सकते हैं, हम उस दवा की पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगले दवा के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।